महर्षि रमण की जीवन यात्रा में अगला अध्याय है वापसी का प्रश्न। जब तरुण वेंकट रमण ने घर छोड़ा, तब सारा परिवार अत्यंत आश्चर्य में पड़ गया। उसके बदले हुए रंग ढंग और परिवार की भवितव्यता के बावजूद किसी ने इस संबंध में कल्पना तक न की थी। तलाश और पूछताछ निष्फल सिद्ध हुई। उसकी माँ, जो उस समय मानमदुरा में अपने संबंधियों के यहाँ ठहरी हुई थी, सबसे अधिक दुखी हुई। उसने अपने देवरों सुब्बियर और नेल्लियाप्पियर से वेंकटरमण की तलाश में बाहर जाने की प्रार्थना की। ऐसी अफवाह सुनी गई कि वेंकटरमण एक नाटक कंपनी में शामिल हो गया है, जो त्रिवेंद्रम में परंपरागत धार्मिक नाटक दिखा रही है। नेल्लियाप्पियर तुरंत वहाँ गए और उन्होंने कई नाटक कंपनियों से पूछताछ की, परंतु परिणाम कुछ न निकला। परंतु अलगम्माल कहाँ हार मानने वाली थी। उसने दूसरी बार उससे जाने का आग्रह किया और कहा कि वह उसे भी अपने साथ ले चले। त्रिवेंद्रम में उसने वेंकटरमण की आयु और कद के तथा उसके जैसे बालों वाले एक युवक को देखा, जिसने उसे देखते ही मुँह मोड़ लिया और दूर चला गया। उसे पूरा विश्वास हो गया था कि वह उसका वेंकटरमण ही था और वह उससे दूर भाग रहा था। वह अत्यंत निराश होकर घर वापस लौट आई। वेंकटरमण के चाचा सुब्बियर का, जिनके पास वह मदुरा में ठहरा था, अगस्त अठारह में देहांत हो गया। नेल्लियाप्पियर और उनका परिवार मृत्यु संस्कार में सम्मिलित होने गए और वहाँ उन्हें पहली बार वेंकटरमण के गुम होने का समाचार मिला। मृत्यु संस्कार में सम्मिलित होने वाले एक युवक ने उन्हें बताया कि वह जब हाल ही में मदुरा के एक मठ में गया तो वहाँ उसने अन्नामलाई तांबीरम नामक एक व्यक्ति को भक्तिभावपूर्वक तिरुवन्नामलाई में एक तरुण स्वामी की चर्चा करते हुए सुना था। यह जानने के पश्चात कि स्वामी तिरुचुजही के रहने वाले हैं, उसने उनके संबंध में विस्तार से पूछा था। उसे यह ज्ञात हुआ कि उनका नाम वेंकट रमण है। उसने निष्कर्ष रूप में कहा, यह ज़रूर आपका वेंकट रमण होगा और अब वह एक सम्मानित स्वामी है।
नेल्लियाप्पियर मान मदुरा में एक दूसरे दर्जे के वकील थे, इसलिए जहाँ तक ज़रूरत पड़ने पर छुट्टी लेने का सवाल था, वे अपने मालिक स्वयं थे। यह समाचार सुनते ही वे एकदम एक मित्र के साथ इस समाचार की सत्यता जानने के लिए तिरुवन्नामलाई के लिए रवाना हो गए। वे स्वामी के पास गए। स्वामी आमों के बगीचे में ठहरे हुए थे और इस बगीचे के मालिक वेंकट राम नायकर ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया। कहा, वह मौनी है, आप अंदर जाकर उसकी तपस्या में विघ्न क्यों डालते हो? जब उन्होंने यह कहा कि वे स्वामी के संबंधी हैं, तो उसने उनसे कहा कि वह अधिक से अधिक यह कर सकता है कि वे स्वामी को एक पत्र लिखकर भेज दें। नेल्लियाप्पियर ने कागज़ के एक टुकड़े पर लिखा, मान मदुरा का वकील नेल्लियाप्पियर आपसे मिलना चाहता है। लौकिक व्यवहारों के प्रति तीक्ष्ण दृष्टि के साथ साथ स्वामी उनके प्रति पूर्णतः अनासक्त थे और इसी कारण उनके अनेक भक्तजन विस्मय में पड़ जाते थे। उन्होंने देखा कि जिस कागज़ पर उनके चाचा ने संदेश लिखकर भेजा था, वह पंजीयन विभाग से आया था और उसकी दूसरी तरफ़ उनके बड़े भाई नागा स्वामी के हाथ का लिखा हुआ कुछ कार्यालय संबंधी विषय था। इससे उन्होंने यह परिणाम निकाला कि नागा स्वामी ने पंजीयन विभाग में क्लर्क की नौकरी कर ली है। इस तरह बाद के वर्षों में वे पत्र को उल्टा करके देखा करते और उसे खोलने से पहले उस पर लिखे पते और डाक मुहर को ध्यान से देखा करते। उन्होंने दर्शकों को अंदर आने की आज्ञा दे दी, परंतु जब वे अंदर आ गए, स्वामी मौन होकर बैठे रहे और उन्होंने अभी अभी उनके पत्र की परीक्षा करने में जो दिलचस्पी दिखाई थी, उसका चिन्ह मात्र भी अब दृष्टिगोचर नहीं हो रहा था। जरा भी दिलचस्पी प्रदर्शित करने से वे यह समझते कि स्वामी के घर लौटने की आशा तो है, जो कि सर्वथा निष्फल थी। स्वामी अस्त व्यस्त दशा में बिना स्नान किए बैठे थे। उनके नाखून बड़े हुए थे और बालों ने जटाओं का रूप धारण कर लिया था। नेल्लियाप्पियर उन्हें इस अवस्था में देखकर अत्यंत भाव विभोर हो उठे। स्वामी के मौन व्रत का ध्यान रखते हुए उन्होंने पलानी स्वामी और नायकर की बजाय स्वयं स्वामी को संबोधित करते हुए कहा, मुझे यह देखकर अत्यंत प्रसन्नता होती है कि मेरे परिवार के एक सदस्य ने इतनी उच्च स्थिति प्राप्त कर ली है, परंतु आपको भौतिक सुविधाओं की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए।
स्वामी के संबंधी चाहते थे कि वे उनके निकट रहें। वे स्वामी पर अपनी प्रतिज्ञाएँ तोड़ने या जीवन पद्धति बदलने के लिए कोई दबाव नहीं डालेंगे। वे बेशक मौनी और तपस्वी का जीवन व्यतीत करें, परंतु मान मदुरा में नेल्लियाप्पियर के घर के निकट एक महान महात्मा के मंदिर में रहें। उनकी शांति में बाधा डाले बिना उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति की जाएगी। वकील ने स्वामी से अत्यंत अनुनय विनय की, परंतु कोई परिणाम न निकला। स्वामी निश्चल होकर बैठे रहे, मानो उन्होंने कुछ सुना ही न हो। नेल्लियाप्पियर के पास अपनी हार मानने के अलावा और कोई चारा न था। उन्होंने अलगम्माल को हर्ष और विषाद मिश्रित यह समाचार पत्र लिख भेजा कि उनका पुत्र तो मिल गया है, परंतु अब उसमें महान परिवर्तन आ गया है और अब वह वापस घर नहीं लौटेगा। तिरुवन्नामलाई में पाँच दिन ठहरने के बाद नेल्लियाप्पियर मान मदुरा वापस आ गए। इसके थोड़े समय बाद स्वामी ने आमों का बगीचा छोड़ दिया और अय्यानकुलम सरोवर के पश्चिम में स्थित अरुणागिरीनाथार के एक छोटे से मंदिर में चले गए। सेवा के निमित्त दूसरों पर निर्भर रहने के लिए सदैव अनुत्सुक स्वामी ने पलानी स्वामी द्वारा भोजन की व्यवस्था किए जाने के स्थान पर अब प्रतिदिन स्वयं बाहर जाने और भिक्षा मांगने का निर्णय किया। उन्होंने पलानी स्वामी से कहा, आप भोजन मांगने के लिए एक तरफ जाएँ और मैं दूसरी तरफ जाऊँगा और हम दोनों अब इकट्ठे नहीं रहेंगे। पलानी स्वामी के लिए यह भयंकर आघात था। स्वामी के प्रति भक्ति को ही वे अपनी पूजा समझते थे। वे भिक्षा मांगने के लिए स्वामी के आदेश अनुसार अकेले गए, परंतु रात होने पर वे वापस अरुणागिरी नाथार के मंदिर में आ गए। वे अपने स्वामी के बिना कैसे रह सकते थे भला? उन्हें ठहरने की आज्ञा दे दी गई। स्वामी अब भी मौन धारण किए हुए थे। वे घर की दहलीज में जाकर खड़े हो जाते और ताली बजाते। अगर उन्हें भोजन दिया जाता तो वे इसे अपने हाथों में ले लेते और सड़क पर खड़े खड़े खा जाते। अगर उन्हें भोजन के लिए घर आमंत्रित किया जाता तो वे घर में कभी प्रवेश भी नहीं करते थे। वे हर रोज दूसरी गली में जाते और एक ही घर से दो बार भिक्षा नहीं मांगते थे। उन्होंने बाद में कहा कि मैंने तिरुवन्नामलाई की लगभग सभी गलियों में भिक्षाटन किया था। अरुणागिरी नाथार मंदिर में एक महीना ठहरने के बाद उन्होंने उस विशाल मंदिर के एक बुर्ज और अलारी उद्यान में डेरा जमाया। वे जहाँ कहीं भी जाते, भक्तजनों का तांता उनके पीछे लगा रहता।
वे वहाँ केवल एक सप्ताह ठहरे और फिर अरुणाचल की पूर्वी पर्वतमाला पर स्थिर पवजहा कुनरू गए और वहाँ मंदिर में ठहरे। यहाँ वे पहले की भांति समाधिस्थ होकर बैठते और जब पलानी स्वामी वहाँ न होते, तभी भिक्षाटन के लिए उस स्थान को छोड़कर जाते। प्रायः ऐसा होता कि मंदिर का पुजारी पूजा करने के बाद ताला लगाकर चला जाता। वह यह भी देखने का कष्ट नहीं करता कि स्वामी अंदर हैं या नहीं। यहीं पर अलगम्माल ने अपने पुत्र के दर्शन किए। नेल्लियापियर से समाचार मिलने के बाद उसने क्रिसमस की छुट्टियों की प्रतीक्षा की, क्योंकि उन्हीं दिनों उसका सबसे बड़ा लड़का उसके साथ चल सकता था। इसके बाद उसने उसके साथ तिरुवन्नामलाई के लिए प्रस्थान किया। उसने वेंकटरमण के कृश शरीर और जटाओं के बावजूद उसे तत्काल पहचान लिया। पुत्र स्नेह से उसका हृदय करुणार्द्र हो उठा और उसने उससे घर वापस लौट चलने की प्रार्थना की, परंतु वह तो अविचलित बैठा रहा। न उसने कोई जवाब दिया और न यह प्रदर्शित किया कि उसने कुछ सुना है। प्रतिदिन उसकी माँ उसके खाने के लिए स्वादिष्ट पदार्थ ले आती, उससे अनुनय विनय करती, उसकी भर्त्सना भी करती, परंतु उस पर कोई असर न होता। एक दिन अपने प्रति उसके नितांत उपेक्षा भाव को देखकर उसकी आँखों में आँसू छलछला आए। उसने तब भी कोई जवाब न दिया। कहीं उसकी सहानुभूति न फूट पड़े और उसकी माँ को झूठी आशा न बंधे, इसलिए वह उठ खड़ा हुआ और दूर चला गया। अगले दिन उसने वहाँ एकत्रित भक्तजनों की सहानुभूति प्राप्त की, अपनी दुख गाथा उनसे कह सुनाई और हस्तक्षेप की प्रार्थना की। भक्तों में से एक पचियप्पा पिल्लई नामक व्यक्ति ने स्वामी से कहा, आपकी माँ रो रही है और अनुनय विनय कर रही है। आप उसे कम से कम हाँ या ना में कोई जवाब तो दें। आपको अपना मौन व्रत तोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये रहे कागज़ और पेंसिल, जो कुछ आपको लिखना हो लिख दें। स्वामी ने कागज़ पेंसिल ले लिया और सर्वथा अवैयक्तिक भाषा में लिखा, विधाता जीवों के प्रारब्ध कर्मानुसार उनके भाग्यों का नियंत्रण करता है। आप कितनी ही कोशिश कर लें, जो कुछ भाग्य में नहीं होना लिखा वह कभी नहीं होगा। जो कुछ भाग्य में होना लिखा है वह होकर रहेगा, भले ही आप इसे रोकने की कितनी ही कोशिश क्यों न कर लें, यह निश्चित है। इसलिए सर्वोत्तम मार्ग शांत रहने का है। सारतः जो कुछ स्वामी जी ने कहा वह वही है जो ईसा मसीह ने अपनी माँ से कहा था, मुझे तुमसे क्या लेना देना, क्या तुम नहीं जानती?
कि मुझे अपने महान पिता का कार्य संपन्न करना है। श्री भगवान की यह विशेषता रही कि एक तो प्रथम वह मौन रहे, जबकि उनका उत्तर बिल्कुल निषेधात्मक था, और जब उनके मौन को स्वीकृति प्रदान नहीं की गई, उन पर और दबाव डाला गया, तब उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। सामान्य शब्दों में एक अवैयक्तिक सैद्धांतिक बात कही और साथ ही प्रश्नकर्ता की आवश्यकता के अनुरूप उसके विशिष्ट प्रश्न का उत्तर भी दे दिया। श्री भगवान का यह दृढ़ विश्वास था कि जो कुछ होना है वह होकर रहेगा। साथ ही वे यह भी कहते थे कि जो कुछ होता है वह मनुष्य के प्रारब्ध कर्म के अनुसार ही होता है। प्रारब्ध कर्म का सिद्धांत कार्य कारण के कठोर नियम के अनुसार इतनी दृढ़तापूर्वक लागू होता है कि न्याय शब्द द्वारा भी इसकी अभिव्यक्ति नहीं हो सकती। श्री भगवान स्वतंत्र इच्छा शक्ति और दैववाद के विवाद में कभी नहीं पड़ते थे, क्योंकि इस प्रकार के सिद्धांत यद्यपि मानसिक स्तर पर एक दूसरे के विरोधी हैं, तथापि वे दोनों सत्य के पक्ष को प्रतिबिंबित करते हैं। वे कहा करते थे, देखो, खोजो, कौन दैव के अधीन है और कौन स्वतंत्र इच्छा शक्ति रखता है। वे स्पष्टतः कहा करते थे, शरीर को जो भी क्रियाएँ संपन्न करनी है वे सभी पहले ही इसके अस्तित्व में आने के समय निर्धारित हो जाती हैं। आपको केवल इस बात की स्वतंत्रता है कि आप अपने शरीर के साथ एक रूपता अनुभव करें या न करें। अगर कोई व्यक्ति किसी नाटक में कोई पार्ट अदा करता है तो उसका पार्ट पहले से ही लिखा होता है और उसे वह पार्ट हूबहू बखूबी अदा करना पड़ता है, चाहे वह सीजर बने जिसे छुरा घोंपा गया था या ब्रूटस बने जिसने छुरा घोंपा था, उस पर इसका जरा भी प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि वह यह अच्छी तरह जानता है कि न तो वह सीजर है और न ही ब्रूटस। इसी प्रकार जो व्यक्ति अमर आत्मा के साथ अपनी एक रूपता अनुभव करता है, वह मानवीय रंगमंच पर बिना भय या चिंता के, आशा या निराशा के अपने पार्ट अदा करता है। वह अदा किए जाने वाले पार्ट से बिल्कुल अप्रभावित रहता है। अगर कोई यह पूछे कि जब व्यक्ति की सभी क्रियाएँ निर्धारित हैं तो फिर उसकी वास्तविकता क्या है, उसके मन में यह प्रश्न पैदा होना अनिवार्य है, तब मैं कौन हूं? अगर अहम जो सोचता है कि वही निर्णय करता है वास्तविक नहीं है, और फिर भी मैं जानता हूं कि मेरी सत्ता है, तो फिर मेरी वास्तविकता क्या है? यह केवल श्री भगवान द्वारा बताई गई तलाश का प्रारंभिक मानसिक रूप है, परंतु यही वास्तविक खोज की सर्वोत्तम तैयारी है।
इतनी बात होने के बाद माता वापस घर लौट गईं और स्वामी यथापूर्व रहे। सवा दो साल की अवधि में जो स्वामी ने तिरुवन्नामलाई के देवालयों में गुजारी, बाह्य सामान्य जीवन में वापस आने के प्रथम चिन्ह स्वामी में पहले ही प्रकट हो रहे थे। उन्होंने पहले ही नियमित समय पर दैनिक भोजन लेना प्रारंभ कर दिया था और वे किसी दूसरे पर निर्भर न रहकर स्वयं भोजन की तलाश में बाहर जाने लगे थे। उन्होंने कई बार बातचीत भी की थी। उन्होंने भक्तों के प्रश्नों के उत्तर देना, पुस्तकें पढ़ना और अपनी शिक्षा के सार तत्व की व्याख्या करना प्रारंभ कर दिया था। जब वे सर्वप्रथम तिरुवन्नामलाई आए, वे संसार और शरीर की सर्वथा उपेक्षा करके आत्मानंद में लीन होकर बैठ गए। वे केवल उसी समय भोजन करते जब यह उनके हाथों या मुख में डाला जाता, और तब भी केवल उतना ही भोजन लेते जितना शरीर धारण के लिए पर्याप्त होता। इसे तपस की संज्ञा दी गई है, परंतु तपस का बहुत व्यापक अर्थ है। इसमें ध्यान का भाव समाहित है जो व्यक्ति को तपश्चर्या के मार्ग पर ले जाता है। सामान्यतः यह तपश्चर्या गत आसक्ति के लिए प्रायश्चित के रूप में होती है। इस आसक्ति की पुनरावृत्ति का वह समूलोच्छेदन करना चाहती है और मन तथा इंद्रियों के माध्यम से बाहर निकलने वाली शक्ति पर अंकुश लगाना चाहती है। कहने का भाव यह है कि तपस का सामान्यतः अर्थ है प्रायश्चित और तपश्चर्या के माध्यम से आत्म साक्षात्कार के लिए प्रयास करना। श्री भगवान में संघर्ष, प्रायश्चित और बलात्कृत नियंत्रण का सर्वथा अभाव था, क्योंकि शरीर के साथ मैं की मिथ्या एकानुभूति और इसके परिणाम स्वरूप समुद्भूत शरीर के प्रति आसक्ति के बंधन को स्वामी पहले ही तोड़ चुके थे। उनके दृष्टिकोण से तो तपश्चर्या का प्रश्न पैदा ही नहीं होता था, क्योंकि उन्होंने उस शरीर के साथ अपने को एक रूप अनुभव करना ही बंद कर दिया था जो तपश्चर्या करता है। उन्होंने बाद के वर्षों में इसकी इन शब्दों में पुष्टि की कि मैं भोजन नहीं करता था, इसलिए लोग कहते थे मैं उपवास कर रहा हूं। मैं बोलता नहीं था, इसलिए वे कहते थे कि मैं मौनी हूं। इसे अगर सरल शब्दों में कहें तो दिखाई देने वाली तपश्चर्या आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति के लिए नहीं थी, बल्कि आत्म साक्षात्कार के परिणाम स्वरूप थी। उन्होंने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि मदुरा में अपने चाचा के घर पर आध्यात्मिक जागरण के बाद उन्होंने और कोई साधना नहीं की थी। श्री भगवान इन सामान्य अर्थों में मौनी नहीं थे कि उन्होंने दूसरों के साथ संपर्क बंद करने के लिए मौन व्रत धारण कर रखा था।
सांसारिक आवश्यकताओं के अभाव के कारण उन्हें बोलने की आवश्यकता ही नहीं होती थी। इसके अतिरिक्त उन्होंने यह बताया कि एक मौनी को देखने के बाद उनके मन में यह विचार आया कि मौन धारण करने से उनकी शांति में बाधा नहीं पड़ेगी। प्रारंभ के महीनों में जब वे आत्मानंद में लीन रहते थे, तब उन्हें बाहरी दुनिया की प्रायः बिल्कुल सुध बुध नहीं रहती थी। उन्होंने अपनी विशिष्ट शैली में इस ओर निर्देश किया है। वे कहते हैं कभी कभी मैं अपनी आँखें खोलता तो सवेरा होता कभी कभी शाम होती। मुझे इसका पता नहीं था कि कब सूर्योदय हुआ और कब सूर्यास्त। कुछ सीमा तक भगवान की यह अवस्था जारी रही। सामान्य के स्थान पर केवल यह विरल हो गई। बाद के वर्षों में श्री भगवान ने एक बार कहा था कि वे प्रायः दैनिक वेद मंत्रों का प्रारंभ सुनते थे और फिर समाप्ति। वे इतने तन्मय हो जाते थे कि मंत्रों के प्रारंभ और समाप्ति के बीच उन्हें और कुछ सुनाई नहीं देता था। उन्हें इस पर आश्चर्य होता था कि इतनी जल्दी कैसे मंत्रों की समाप्ति हो गई। कहीं बीच में कुछ मंत्र छूट तो नहीं गए। तिरुवन्नामलाई में प्रारंभिक महीनों में भी बड़े समारोह पूर्वक सब उत्सव मनाए जाते और बाद के वर्षों में स्वामी उन घटनाओं को दोहराया करते थे जो इस अवधि में घटित हुई थी और जिनके संबंध में लोगों का ऐसा ख्याल था कि स्वामी कुछ नहीं जानते। बाहरी संसार के प्रति पूर्ण विमुखता और आत्मभाव में पूर्ण रूपेण स्थिति को निर्विकल्प समाधि की संज्ञा दी गई है। यह परमानंद की अवस्था है, परंतु यह स्थायी नहीं होती। श्री भगवान ने इसकी तुलना महर्षिज गॉस्पेल पुस्तक में कुएँ में डुबोई गई बाल्टी से की है। बाल्टी में पानी, यानी मन, वो होता है, जो कुएँ अर्थात आत्मा के पानी के साथ एक रूप हो जाता है। परंतु रस्सी और बाल्टी अहम, उसकी अब भी सत्ता है, जो इसे पुनः बाहर निकाल लाते हैं। सर्वोच्च और अंतिम अवस्था, सहज समाधि की अवस्था है, जिसकी ओर द्वितीय अध्याय में संक्षेप से निर्देश किया गया है। यह शुद्ध अविच्छिन्न तत्व है, मानसिक और शारीरिक धरातल से ऊपर, परंतु इसे बाहरी संसार का पूर्ण ज्ञान है और यह मानसिक तथा शारीरिक शक्तियों का पूर्ण उपयोग करता है। यह पूर्ण संतुलन, पूर्ण सामंजस्य परमानंद से भी परे की स्थिति है। इसकी तुलना उन्होंने महासागर में विलीन नदी के जल से की है। इस अवस्था में अहम अपनी समस्त सीमाओं सहित सदा के लिए आत्म तत्व में लय हो जाता है। यह पूर्ण स्वतंत्रता विशुद्ध चैतन्य है, शुद्ध अहम है, जो अब शरीर या व्यक्तित्व तक सीमित नहीं है।
श्री भगवान पहले ही इस उच्च अवस्था में थे। हालाँकि बाह्य संसार का ज्ञान अभी निरंतर रूप से नहीं बना था। बाद में श्री भगवान का बाह्य गतिविधियों की ओर लौटना केवल दिखने मात्र का था, परंतु उनमें वस्तुतः कोई परिवर्तन नहीं हुआ था। श्री भगवान ने महर्षि इस गोस्पेल में इसकी इस प्रकार व्याख्या की है। वे कहते हैं, ज्ञानी की स्थिति में अहम का उदय या अस्तित्व देखने मात्र का होता है और वह अहम के इस प्रकार के प्रत्यक्ष उदय या अस्तित्व के बावजूद सदा अपना ध्यान स्रोत पर केंद्रित रखते हुए परमानंद की अविच्छिन्न धारा में लीन रहता है। यह अहम हानिप्रद नहीं होता, यह तो जली हुई रस्सी के सदृश होता है। यद्यपि इसका रूप होता है, तथापि इसे बांधने के प्रयोग में नहीं लाया जा सकता। इस प्रकार महर्षि रमण की जीवन यात्रा में यह अध्याय वापसी का प्रश्न संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।